नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आज मैं आपको बताऊंगा constipation के बारे में। constipation यानी कि कब्ज की बीमारी। कब्ज की बीमारी क्या होती है, क्या इसके कारण होते हैं, क्या लक्षण होते हैं, कैसे आप इसे घर पर रहकर ठीक कर सकते हैं, इस सब चीज़ की जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, आज की video के माध्यम से हम जानते हैं कब्ज की बीमारी क्या होती है। दोस्तों, कब्ज एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें आपको मल त्याग करते समय काफ़ी ज़्यादा कठिनाई का सामना पड़ता है। जब आपको मल त्याग करने जाते हैं तो आपको कब्ज इतनी ज़्यादा रहती है कि आप मल को उतार ही नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से आपको आंतों से संबंधित दिक्कतें आने लगती हैं। इस बीमारी के कई लक्षण होते हैं, कई कारण होते हैं, जैसे कि अगर आप रोज़ाना के तौर पर चाउमीन, बर्गर, ज़्यादा मात्रा में पेप्सी या फिर किसी भी प्रकार के फास्ट फूड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको कब्ज की दिक्कत हो सकती है। कब्ज की दिक्कत होने पर आपको लिवर से संबंधित कई प्रकार की परेशानी आ सकती है। लंबे समय तक अगर आपको बुखार है तो भी आपको कब्ज हो सकती है। अधिक बुढ़ापा आने पर भी कब्ज की शिकायत देखने को मिलती है। कब्ज की बीमारी होने पर आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना पड़ता है, जैसे कि पेट में दर्द होना, जी मिचलाना, उल्टी आना। कब्ज की दिक्कत होने पर मल नहीं उतर पाता, जिसकी वजह से शरीर पूरा गंदा हो जाता है और शरीर के अंदर कई प्रकार की परेशानी आने लगती है। आज हम आपको बताएंगे कि आप कब्ज को कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको कुछ दवाओं का इस्तेमाल करना है। रोज़ाना के तौर पर डाइजिन सिरप का इस्तेमाल करें। डाइजिन सिरप एंटी एसिड होती है और एंटी गैस होती है, यानी कि आपके शरीर में जो बनने वाला एसिड है उसका सिक्रेशन ये अच्छे प्रकार से करवाती है, आपके शरीर में एसिड नहीं बन पाता। गैस की दिक्कत होती है, इसको भी ये ठीक करता है। constipation के इलाज के लिए भी डाइजिन सिरप काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। रोज़ाना के तौर पर पाँच पाँच एम एल दिन में दो बार लेने से आपकी कब्ज की बीमारी में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। चलिए अब मैं आपको कुछ घरेलू उपाय बताता हूँ जिससे कि आपकी कब्ज में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। सबसे पहले आप एक तांबे का बर्तन लें। इस तांबे के बर्तन में रात को सोने से पहले पानी रख लें। सुबह सुबह उठकर आप इस पानी को पिएं। पानी पीने के बाद आप शौच करने जाएं। रोज़ाना आप इस चीज़ को ज़रूर करते हैं, इससे आपका पेट पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा और आपकी कब्ज की बीमारी जल्दी से ख़त्म हो जाएगी। दूसरा तरीका होता है हींग पानी का इस्तेमाल करना। एक गिलास पानी के अंदर लगभग दो चुटकी हींग आपको मिलानी है और इस पानी को रोज़ाना के तौर पर पीना है। यह आपकी कब्ज की बीमारी को जल्दी से जल्दी ख़त्म करता है। कब्ज की बीमारी को ख़त्म करने के लिए आप अमरूद का सहारा भी ले सकते हैं। एक अमरूद को अच्छा प्रकार से लें, इसे अच्छे प्रकार से काट लें। इसमें थोड़ा सा आप हींग बुरक सकते हैं, थोड़ा सा काला नमक बुरक लें और इसे आप खाना शुरू करें। इससे आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होगा और आपकी कब्ज की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। कब्ज की बीमारी को ठीक करने के लिए आप ताज़ा पके हुए केलों का इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना के तौर पर तीन से चार पके हुए केले खाने से भी आपकी कब्ज की बीमारी में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। कब्ज की बीमारी को ठीक करने के लिए आप नींबू पानी का इस्तेमाल करना शुरू करें। एक गिलास नॉर्मल पानी के अंदर आधा नींबू आपको निचोड़ लेना है, थोड़ा सा काला नमक मिला लें और इसको रोज़ाना खाली पेट पीना शुरू करें। यह आपकी कब्ज़ की बीमारी को जल्दी से जल्दी ख़त्म करेगा। कब्ज़ की बीमारी को ठीक करने के लिए आप गन्ने के रस का सहारा ले सकते हैं। रोज़ाना आप दिन में एक गिलास गन्ने के रस के अंदर थोड़ा सा नींबू का रस मिलवा कर पिएं। यह भी आपकी कब्ज़ की दिक्कत को जल्दी से जल्दी ख़त्म करेगा। कब्ज़ की बीमारी को ख़त्म करने का एक शानदार उपाय है, वो है त्रिफला चूर्ण। रोज़ाना के तौर पर एक चम्मच त्रिफला चूर्ण को रात को सोने से पहले एक गिलास पानी के साथ लेने से आपकी कब्ज़ की बीमारी जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, यह video आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। video अच्छी लगी है तो video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में video को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।